अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं टेंथ क्लास के उर्दू बुक का अगला चैप्टर जिसका नाम है adab ki pahchan, और ये चैप्टर नंबर एट है, आठ। और इस चैप्टर के जो राइटर है, मुसन्निफ़ है, वो है Doctor Abdul mugni। क्या नाम है इस चैप्टर के मुसन्निफ़ का? Doctor Abdul mugni। ठीक है, इनकी जो पैदाइश हुई थी वो बिहार के ज़िला औरंगाबाद में उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में हुई थी। ठीक है, उनकी इब्तदाई तालीम घर पर हुई, यानी कि वो उनकी जो प्रारंभिक शिक्षा थी वो घर पर उनको वो तालीम तरबियत एजुकेशन मिल गया। उसके बाद उसके आगे की तालीम व तरबियत, आगे की शिक्षा मदरसा शमसुल हुदा, और वहीं से वो आलिम भी किए, यानी कि उनके आगे की जो तालीम तरबियत एजुकेशन मिला वो मदरसा शमसुल हुदा में मिला, और उसी मदरसे से उन्होंने क्या किया, आलिम भी कर लिया। ठीक है, उसके बाद देखिए अंग्रेजी में एमए किया, पटना कॉलेज में अंग्रेजी के लेक्चरर बने, बाद में तबादला बीएन कॉलेज में, फिर वो सबकदोश हो गए। मतलब उन्होंने इंग्लिश में एमए भी कर लिया था और फिर पटना कॉलेज में उन्हें एक नौकरी भी मिल गई, वो अंग्रेजी की यानी कि इंग्लिश के लेक्चरर भी बन गए। कौन से कॉलेज के, कौन से कॉलेज में? पटना कॉलेज में। उसके बाद फिर उनका कॉलेज चेंज हो गया, कौन से कॉलेज में लेक्चरर बने? बीएन कॉलेज में, और फिर वहाँ से वो रिटायर हो गए, सबक सब दोस्त हो गए। आगे देखिए इनकी अहम तरीन तनकीदी तालीफ़ात, मतलब Abdul mugni साहब की तनकीदी किताब है ये, पांच ठो आप लोगों के बुक में दिया गया है। ठीक है, तनकीद का मतलब मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, उसके पहले वाले वीडियो में कितना बार मैं बताई हूँ, फिर से बता दे रही हूँ। तनकीद का मतलब होता है जांच परख करना। राइटर कुछ भी लिख रहा हो, चाहे वो मजमून लिख रहा हो, अफसाना लिख रहा हो, शेर लिख रहा हो, हम्द लिख रहा हो, कुछ भी लिख रहा हो, उसमें क्या गलती है और उसमें क्या खामियां हैं, क्या अच्छाइयां हैं, ये जांच और परख करना क्या कहलाता है? तनकीद कहलाता है। और जो इसकी जांच परख करता है उसको तनकीद निगार कहते हैं। ठीक है, तो Abdul mugni साहब के तनकीदी किताब है ये सारे। सबसे पहला है ज़ादा एतदाल, ठीक है, दूसरा है तश्कील जदीद जदीद, और तीसरा है नुक्ता नज़र, चौथा है मुयार व अक़दार, पांचवा है इकबाल और आलमी adab वगैरह वगैरह। बहुत सारे इनके बुक हैं, किताबें हैं। लेकिन अगर आप बाकी सभी भूल जाएं, ये दोनों याद रखिएगा किसी भी हाल में। ठीक है, ज़्यादा एतदाल और तश्कील जदीद। इनकी वफ़ात हुई Abdul mugni साहब की पटना में पाँच सितंबर दो हज़ार छः ईस्वी को। क्या हो गए, ये इंतकाल कर गए, इस दुनिया से रुखसत हो गए। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग adab ki pahchan चैप्टर की तरफ। सबसे पहले समझिए adab kise kahte hai। adab को इंग्लिश में बोलते हैं लिटरेचर और हिंदी में बोलते हैं साहित्य, यानी कि लिटरेचर या फिर साहित्य को ही उर्दू में बोला जाता है adab. ठीक है, और इस चैप्टर में हमारे Abdul mugni साहब जो है ना, इन्होंने बताया है कि कैसे adab ki pahchan की जा सकती है। adab क्या होता है सबसे पहले ये जानिए। देखिए, किसी भी टॉपिक पर, किसी भी चीज़ पर या फिर किसी भी मौजू पर एक स्पेसिफिक तरीके से लिखना, विशिष्ट तरीके से लिखना क्या कहलाता है? adab कहलाता है।
तो अब यहाँ पर बात आती है कि हम किसको adab बोलेंगे, किसको साहित्य बोलेंगे। मान लीजिए मैं ही कोई टॉपिक पर या फिर कोई भी मौजू पर कुछ लिख कर दे दी तो क्या वो adab कहलाएगा, साहित्य कहलाएगा? नहीं। adab का पहचान करना ही इस चैप्टर में बताया हमारे Abdul mugni साहब। कुछ लंबा चौड़ा बताया, मैं आप लोगों को शॉर्टकट में बता दे रही हूँ। देखिए, adab की दो खास बात होती हैं जिसको आप जानकर adab की पहचान कर सकते हैं। पहली ख़ास बात ये होती है कि जिस भी टॉपिक पर, जिस भी मौजू पर आप लिख रहे हैं उसका प्रोसीजर होता है, उसका कायदा कानून होता है और उसके साथ साथ उसका क्या होता है, ग्रामर होता है। आप कोई भी टॉपिक पर लिखिए उसका ग्रामर अच्छा होना चाहिए और उसका कायदा कानून को फॉलो कीजिए और उसके साथ साथ उसमें लफ्ज़ों का इस्तेमाल आप अच्छे तरीके से कीजिए, ठीक है, उसका सज लफ्ज़ों को अच्छे तरीके से सजाइए, ठीक है। और दूसरी ख़ास बात ये होती है कि आप जिस भी टॉपिक पर लिख रहे हैं, जिस भी मौजू पर लिख रहे हैं, उसका कंटेंट आपको मालूम होना चाहिए सही तरीके से, उसका ज्ञान सही तरीके से मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो ये दो बातें आप लोगों को ध्यान रखनी है। और इसके अलावा और भी कुछ बातें हैं, ये तैयार कर चुके। अब उस लिखे हुए को अगर कोई इंसान पढ़ रहा है, ठीक है, तहरीर जो आप लिखे हैं, तहरीर किए हैं, उसको कोई इंसान पढ़ रहा है तो उसके अंदर सुरूर और वो कंफर्ट फील होना चाहिए, उसको लगना चाहिए कि हाँ वाकई में क्या एक्सप्लेन किया गया है, क्या खुलासा किया गया है, ठीक है, तब वो कहलाएगा adab, ठीक है। अगर मैं कुछ लिखूं किस टॉपिक पर, किसी भी टॉपिक पर, तो उसमें कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए adab के लिए, साहित्य के लिए, कि उसके प्रोसीजर को हमें फॉलो करना पड़ेगा, कायदा कानून को फॉलो करना पड़ेगा, उसके साथ साथ उसके ग्रामर को फॉलो करना पड़ेगा, ग्रामर गलत नहीं होनी चाहिए और लफ्ज़ों का इस्तेमाल सही तरीके से करना आना चाहिए, लफ्ज़ों को अच्छे तरीके से सजाएं और अच्छे अच्छे खूबसूरत लफ्ज़ों का यूज़ करें। और दूसरी ख़ास बात ये होनी चाहिए कि जिस भी टॉपिक पर मैं लिख रहा हूँ, लिख रही हूँ, उसका हमें सही कंटेंट, ज्ञान मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो ये होता है adab. अब देखिए ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ चलते हैं और फटाफट इस चैप्टर को कंप्लीट ही करते हैं। ज़्यादा इस चैप्टर में कुछ नहीं दिया है, adab ki pahchan करने के लिए दी गई है, ठीक है। ये आप लोगों का दरख्शा का बुक है, यहाँ से आप लोगों का मुख्तसर तरीन सवालात स्टार्ट होता है, देखिए यहाँ से, ठीक है। सबसे पहला सवाल है, निसाब में शामिल मजमून adab ki pahchan के मजमून निगार कौन है। आप लोगों के ये बुक में जो मजमून है adab ki pahchan, इसे इसके मजमून निगार यानी कि राइटर कौन है, तो राइटर है हमारे Doctor Abdul mugni साहब। ये लिख दीजिएगा। कैसे लिखेंगे? निसाब में शामिल मजमून adab ki pahchan के मजमून निगार अब Doctor Abdul mugni साहब हैं, ठीक है। दूसरा सवाल है, Doctor Abdul mugni कब और कहाँ पैदा हुए? तो Doctor Abdul mugni जो हैं वो बिहार के ज़िला औरंगाबाद में उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में पैदा हुए, ठीक है, इनकी पैदाइश हुई। तीसरा सवाल है, Doctor Abdul mugni की दो किताबों के दो किताबों के नाम लिखिए। तो दो किताबों का आप लोगों का नाम लिख देना है, ये और ये, इसीलिए मैं बोली थी दो ठो का हमेशा याद रखिएगा।
अगला सवाल है चार नंबर, Doctor Abdul mugni ने किस मदरसे में कहाँ तक तालीम हासिल की? तो Abdul mugni जो है किस मदरसे से तालीम हासिल की? शमसुल हुदा। और कहाँ तक? आलिम तक। ये हो गया आप लोगों का आंसर। पाँच नंबर और लास्ट सवाल है, Doctor Abdul mugni ने अपनी मुलाजमत का आगाज़ किस कॉलेज से किया? यानी कि उन्हें अपनी नौकरी की शुरुआत, जॉब उनका सबसे पहले कहाँ लगा? तो उनका लगा था पटना कॉलेज में। किसके तौर पर? अंग्रेजी के लेक्चरर के तौर पर। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का मुख्तसर तरीन सवालात कंप्लीट। आगे है मुख्तसर सवालात यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न, और इसमें तीन ही क्वेश्चन हैं। ठीक है, और इन तीनों क्वेश्चन को मैं बोर्ड पर लिखकर आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है ये जो तीनों क्वेश्चन का आंसर है ना बहुत डिफ़िकल्ट डिफ़िकल्ट है, मतलब इसमें लफ्ज़ का जो इस्तेमाल किया जाए ना वो टफ है, जो आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, और इसीलिए इस तीनों का आंसर लिख कर मैं आप लोगों को समझाती हूँ। लीजिए, अगर यहाँ तक आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है तो लीजिए फटाफट। हाँ, तो स्टार्ट करते हैं मुख्तसर सवालात, जो कि मैं उसका आंसर बोर्ड पर लिख दी हूँ। देखिए, सबसे पहला सवाल है इसमें, Doctor Abdul mugni की तनकीद निगारी पर पांच जुमले लिखे, यानी कि वो जो तनकीद लिखा करते थे उनकी तनकीद निगारी कैसी थी उसके बारे में बताना है। ये फर्स्ट क्वेश्चन है और फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर देखिए मैं लिख दी हूँ। ठीक है, देखिए क्या लिखी हूँ। बिहार के मोतबर तनकीद निगारों में Abdul mugni की शख्सियत बहुत अहम है, यानी कि बिहार के विश्वसनीय तनकीद निगारों में हम लोग Abdul mugni का जो शख्सियत है वो बहुत ज़्यादा अहम है। Abdul mugni ने मौजूदा अहद के शेर व अदब और फ़िक्र व नज़र को अपने तनकीद कारनामों के ज़रिए वस-, वसअत व इस्तेहकाम बख्शा है, यानी कि उन्होंने अपने मौजूदा अहद के शेर व अदब फ़िक्र व नज़र को अपनी तनकीद कारनामों के ज़रिए, उनका वो जो तनकीद लिखा करते थे अपने तनकीदी कारनामों के ज़रिए, तनकीद मतलब मैं बता चुकी हूँ क्रिटिसिज्म, जांच परख करना, ठीक है, तो उनके का, उन, वो तनकीदी कारनामों के ज़रिए वसअत व इस्तेहकाम बख्शा है, यानी कि विस्तार और एक तरह से स्थिरता बख्शी है, ठीक है, स्थिरता दी है। और तनकीद में अपने मखसूस तनकीदी नज़रियात के ज़रिए काबिल कदर इजाफ़ा किया है, यानी कि तनकीद में उन्होंने अपनी तनकीद में अपनी मखसूस तनकीदी नज़रियात, अपने स्पेसिफिक तरीके से, अपने नज़रिए से उन्होंने काबिल कदर इजाफ़ा किया है, अपने तनकीदी निगारी में बढ़ंती की है। इकबालियत को उन्होंने अपनी तनकीद का ख़ास मौजू बनाया, यानी कि वो अपनी स्वीकृति को उन्होंने अपनी तनकीद का ख़ास टॉपिक बनाया, मौजू बनाया है। Abdul mugni ने उर्दू शेर व अदब के मुख्तलिफ़ असनाफ़ के ताल्लुक़ से अपनी तनकीद का एक वाज़ेह नज़रिया पेश किया है, यानी कि Abdul mugni जो है उर्दू शेर व अदब के मुख्तलिफ़ असनाफ़ यानी कि अलग अलग शैलियों के ताल्लुक़ से अपनी तनकीद का एक वाज़ेह नज़रिया पेश किया है। ठीक है, यहाँ से लेकर वहाँ तक हो गया आंसर आप लोगों का। ठीक है, ये मालूम हो रहेगा ना आप लोगों की तनकीद किसे कहते हैं, तो आप लोग लिख लेंगे।
ठीक है, जांच परख करना ही तनक़ीद कहलाता है। दूसरा सवाल है, adab ki pahchan पर मुख्तसर रोशनी डालिए, यानी कि ये जो आप लोगों का मजमून है adab ki pahchan, उस पर मुख्तसर रोशनी डालना है, बताना है आप लोगों को। तो देखिए दूसरा का आंसर भी मैं लिख दी हूँ, एक मखसूस नौईत की तहरीर को हम adab कहते हैं। समझिए इस बात को, इसीलिए मैं बोल रही हूँ इसमें जो वर्ड है वो डिफ़िकल्ट है, टफ है, आप लोगों को समझ में नहीं आएगा, इसलिए जो टफ टफ वर्ड है उसको मैं लिख दी हूँ और आपको समझा रही हूँ। मखसूस का मतलब होता है स्पेसिफिक, विशिष्ट। नौइयत मतलब होता है नेचर, प्राकृतिक, और तहरीर मतलब होता है लिखना, यानी कि स्पेसिफिक नेचर राइटिंग को ही हम लोग क्या बोलते हैं, adab कहते हैं, लिटरेचर यानी कि साहित्य कहते हैं। विशिष्ट तरीके से प्राकृतिक रूप से किसी भी टॉपिक पर, किसी भी मौजू पर लिखना adab कहलाता है। adab में एक ख़ास असलूब और मवाद दोनों पाया जाता है, यानी कि adab में प्रोसीजर पाया जाता है, कायदा कानून पाया जाता है और मवाद, कंटेंट, ज्ञान दोनों पाया जाना चाहिए। ठीक है, हम यूँ कह सकते हैं कि adab के लिए कुछ ख़ास मौज़ूआत और हैयतें होती हैं, यानी कि हम यूँ कह सकते हैं कि adab के लिए कुछ ख़ास मौज़ूआत यानी कि विषय और रूप होनी चाहिए, होती है, ठीक है, जिनका इजहार अदीब के कुछ ख़ास मुतय्यन असनाफ़ में करता है। ठीक है, यानी इसका मतलब क्या हुआ, जिसका इजहार, जिसका खुलासा अदीब के कुछ ख़ास जो परिभाषित शैलियाँ हैं, ठीक है, ज़ुबान है, वो करता है। तहरीर की उन पहचान और इदराक को ही हम क्या बोलते हैं, adab ki pahchan कहते हैं। यानी कि लेखन की, तहरीर का मतलब क्या होता है, लेखन, लिखना, लेखन के पहचान और क्या धारणा को ही हम adab ki pahchan कहते हैं। पहचान और अदराक, पहचान और धारणा को ही हम adab ki pahchan कहते हैं। तीसरा सवाल देखिए, adab ki pahchan के हवाले से adab के मुख्तसर तारीफ़ लिखिए, यानी कि adab के पहचान के हवाले से adab के बारे में आप लोगों को तारीफ़ बयान करना है। तो तीसरा का भी आंसर मैं लिख दी हूँ, जब कोई फ़नकार अपने फ़न का नमूना पेश करता है, इसका मतलब ये हुआ कि जब कोई आर्टिस्ट अपने आर्ट का नमूना पेश करता है, फ़नकार मतलब आर्टिस्ट, कलाकार, और फ़न मतलब कला, आर्ट, ठीक है, तो जब कोई कलाकार अपने कला का नमूना पेश करता है तो आया वह नमूना adab के ज़ुमरे में आता है कि नहीं, ये जानने के लिए इसी पहचान और शनाख्त के अमल को हम adab ki pahchan करते हैं, ये कहते हैं। मतलब कोई कलाकार कोई कला का नमूना पेश किया तो वो adab के ज़ुमरे में आता है कि नहीं, वो उसको adab कहा जाएगा कि नहीं, इसकी पहचान और शनाख्त यानी कि पहचान और आइडेंटिफाई का प्रोसेस क्या कहलाता है, adab ki pahchan कहलाता है। ठीक है, और निसाब में शामिल मजमून adab ki pahchan Abdul mugni का तनक़ीद मजमून है जिसमें adab ki pahchan पर सेर हासिल बहस किया गया है। ये तो आप लोगों को समझ में आ जा रहा होगा। निसाब में शामिल, आप लोगों के बुक में शामिल adab ki pahchan के अब, अब्दुल मुन, Abdul mugni का तनकीदी मजमून है और इस पर इसी बात की बहस की जा रही है कि adab ki pahchan कैसे की जा सकती है। इस चैप्टर में कोई भी फ़नकार तहरीरी शक्ल में अपना अदबी निगारिश पेश करता है जिसके मुताला से कारी के अंदर सुरूर इनबसात की कैफियत पैदा हो, हो और कारी उससे एक तरह की आसूदगी महसूस करे, वह तमाम तहरीर तहरीर adab के ज़ुमरे में शामिल हो जाती है। इसका मतलब ये हुआ कि जब कोई फ़नकार आर्टिस्ट तहरीर का कोई नमूना पेश करता है, मतलब कुछ लिख कर नमूना के तौर पर देता है, तो उस लिखे हुए को पढ़ जो कोई भी पढ़ता है, पढ़ने वालों को क्या बोलते हैं? कारी। कारी का मतलब होता है जो पढ़ता है लिखा हुआ, ठीक है। मान लीजिए मैं कुछ लिखे हुए को मैं ही पढ़ रही हूँ तो मैं क्या हो गई? कारी हो गई, ठीक है। तो अगर कोई आर्टिस्ट कुछ लिख कर दिया, तहरीर का कोई नमूना दिया और उसको कोई पढ़ रहा है तो उसके अंदर सुरूर और इनबसात की कैफियत पैदा होनी चाहिए, मतलब उसके अंदर सुरूर होना चाहिए और ये इनबसात की कैफियत यानी कि विस्तार की क्वालिटी दिखनी चाहिए कि उसको लग जाए कि हाँ वाकई में जो आर्टिस्ट लिखा है, जो लिखने वाला लिखा है, वाकई में कितना अच्छे तरीके से विस्तार से लिखा है, ठीक है। विस्तार की क्वालिटी दिखनी चाहिए और कारी उससे एक तरह की आसूदगी महसूस करे, मतलब उसको पढ़ने के बाद जो पढ़ने वाला है एक तरह का कंफर्टेबल महसूस करे, तो ये क्या हो जाएगा, ये सभी adab के ज़ुमरे में शामिल हो जाती है, ठीक है। तो ये हो गया तीन नंबर क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। मुख्तसर सवाल ख़त्म, लघु उत्तरीय। अब बात आती है तवील सवालात की, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। इसमें इसमें भी तीन क्वेश्चन है। सबसे पहला सवाल है वो ये है, Doctor Abdul mugni की तनकीद निगारी पर तफसीली रोशनी डालिए। देखिए ये पहले वाला ही क्वेश्चन है जो मुख्तसर सवाल में क्वेश्चन पूछा गया था ना, देखिए क्या पूछा गया था, ये वाला क्वेश्चन पहला वाला कि Doctor Abdul mugni की तनकीद निगारी पर पांच जुमले लिखना था। अब इसी बात को लंबा चौड़ा कर कर लिखना है तवील सवालात में कि Doctor Abdul mugni की तनकीद निगारी पर लिखना है, लेकिन तफसील से लिखना है, विस्तार से लिखना है, ठीक है। तो अब इसमें से और कुछ जोड़ दीजिएगा अपने मन से, लंबा चौड़ा हो जाएगा विस्तार से, ठीक है। तो वो हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर। दूसरा सवाल है, adab ki pahchan के हवाले से adab की ताल्लुक़ से मुख्तलिफ़ नज़रियात बयान कीजिए। देखिए ये भी मुख्तसर लघु उत्तरीय में है, तीन नंबर सवाल, ये जो आप अभी बताई ना, इस क्वेश्चन क्या था तीन नंबर, adab ki pahchan के हवाले से adab की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए, ये तीन नंबर क्वेश्चन था। अब इसी क्वेश्चन को ना क्या कर दिया गया है, तवील सवालात में दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में लंबा चौड़ा कर कर पूछ दिया गया है। यही बात पूछा गया है, बस इसमें क्या करना है, लंबा चौड़ा लिख देना है, adab ki pahchan के हवाला से adab की ताल्लुक़ और उसका नज़रियात पेश करना है, ठीक है। तो इसमें आप लोग क्या कीजिएगा, थोड़ा सा और जोड़ दीजिएगा, लंबा चौड़ा हो जाएगा दो नंबर का आंसर। वैसे आप लोग बोलेंगे ना तो मैं क्या करूँगी, हर चैप्टर का क्वेश्चन आंसर का वीडियो बना दूँगी खुद से लिख कर, जैसे कि फर्स्ट चैप्टर का सिर्फ क्वेश्चन आंसर, सेकंड चैप्टर का सिर्फ क्वेश्चन आंसर, इस तरह कर कर, ठीक है। तो अभी तो हम लोग इस पर फोकस करते हैं, ठीक है। तीसरा सवाल है, उर्दू adab में तनकीदी रिवायात का जायज़ा लीजिए, यानी कि उर्दू adab में जो तनकीदी रिवायात है, क्रिटिसिज्म ट्रेडिशन है, जो क्रिटिसिज्म का ट्रेडिशन चल रहा है, तनकीदी मतलब समझ गए हैं ना, जांच परख करना, तो उसका ट्रेडिशन का जायज़ा लेना है, ओवरव्यू करना है, आप लोगों को विस्तार से लिखना है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का तवील सवालात, आप लोग खुद से लिखिएगा इसका लंबा चौड़ा कर कर तनकीदी रिवायत के बारे में, तनकीद क्या है, फिर उसका कैसे आगाज़ हुआ, ये सारी चीज़ें आप लोग लंबा चौड़ा कर कर तवील तीसरा का आंसर हो जाएगा। और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 8 कंप्लीट होता है, ठीक है। अगले वीडियो में हम लोग चैप्टर 9 यानी कि 9 को स्टार्ट करेंगे और उसको भी बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।